स्वागत आपका हमारे चैनल पर आज हम देखेंगे एजुकेशनल नियूज जिसमें हम देखेंगे कि परधानमंद्री मोदी ने जो अभी पिच्चतरवा सतंतर दीवस के मौके पर लाल किले की प्राचीर से देश को सम्मोधित किया था इसी दोरान पी-म ने देश की बेटियों के लिए बड़ी घोस्ना करते हुए जानकरी दी कि देश के सभी सैनिक स्कूलों में अब लड़कियां भी एडविशन ले सकेंगी पहले क्या होता था? सैनिक स्कूलों में जो आर्मी स्कूल होते थे, उसमें सिफ बॉइस के लिए लड़कों के लिए एंट्रि होती थी, अब वह लड़कों के लिए भी खुल चुकी है PM ने बताया कि मुझे लाकों बेटियों के संदेश मिलते थे कि सैनिक स्कूलों पढ़ना चाती है धाई साल पहले मुझे मिजोरम के सैनिक स्कूल में बेटियों के परवेस देने का प्रियोग किया था अब तैय किया गया है कि देश के सभी सैनिक स्कूलों में 2020 में बनी थी, 2020 के बारे में बात करते हुए PM ने बताया कि यह निती 21 सदी की भारत की जरूतों को पूरा करेगी और NEP 36 भासा में सिक्षा परदान सिक्षा देने पर जोड देता है इसकी मदद से गरीब बच्चों की अपनी मात्र भासा में पढ़ाई कर सकेंगे जिससे उनकी छमताओं के साथ न्याय होगा NEP 2020 में गरीबी के खिलाफ लडने का एक उपकरन है इसकी मुक्य विस्ताओं में से यह एक है कि यह खेल सिक्षा को पाठे उत्तर के रूप में नहीं बलकि इसे मुक्य धारा की सिक्षा के हिसा बनाती है NEP जो हमारी National Education Policy है उसमें चेंज किया गया है और उसमें यो सैनिकी स्कूलों के लिए भरती होती है उसमें गल्स को भी एडविशन दे दिया गया है तो आपको जानकर इसे काफी हरी पने देगी जो भी बेटिया पढ़ना चाती है आर्मी स्कूल में अपना साकार करना चाती है वेस में अडविशन अब ले सकती है धन्यवाद